दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको जनकारी देने वाले हैं एक सिलिंग फैन के इंस्टोलेशन की A to Z जनकारी आपको देने वाले हैं तो ये वीडियो है नए इलेक्टरेशन के लिए जिन्होंने अभी अभी नया नया काम शुरू किये तो देखिए ओरियंट कमपनी क का Rapid Air model है हमारे पास इसको हम इंस्टोल कर क्याप को दिखाएंगे इसके लिए देखिए हमें जो टूल चाहिए एक प्लायर एक चाबी चाहिए एक की और एक डेड़ फूट की तार और उसके अलावा हमें टेस्टर और कुछ टूल और चाहिए ठीक है इसके बाद में हम इस कुछ लिखा होता है गरंटी का डेट वगर है सब कुछ लिखा होता है दो साल की यह गरंटी हमें देता है तो इसके बाद देखिए दोस्तो इस गरंटी कार्ड को हम रख देंगे एक साइड में समवाल कर और अब देखिए इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है हमें मिलती ह एक 10 इंच की fan road उसके बाद में दो cap मिलते हैं जिनको हमें fan road के अंदर fit करना होता है देखिए यहाँ पर एक cap के अंदर नाम लिखा होता है कंपनी का और दूसरे cap में कुछ भी नहीं लिखा होता है इसके बाद में देखिए यह एक safety के लिए यहाँ पर कुछ बनाया होता है और उसके अलावा देखिए यहाँ पर एक मिलती है cycle kit ठीक है तो cycle kit को आपको बहुत ही सावधाने से लगाना होता है इसके भी पूरी जनकरी आपको आज देंगे इसके बाद देखिए यहाँ पर यह safety rope मिलता है दोस्तो protection के लिए यह एक extra wire मिलती है support के लिए इसको सबसे जरूरी होता है लगाना अगर इसको लगाना नहीं आता है तो आपको पंखा लगाना नहीं आता देखिए अब क्या करना है आपको अब यह ceiling fan मिलता है हमें देखिए यह ceiling fan होता है और इसके अंदर भी कुछ जानकरी ऐसी होती है जो आपको सीखना जरूरी होती है इसके अलावा देखिए सबसे ज़्यादा important होता है यह nut यह nut कहां लगेगा वो आपको बताएंगे अब क्या करना है अब सभी समान को हमने देखिए एक जगह पर ऐसे fix कर दिया है रख दिया है और अब क्या करेंगे देखिए यह जो nut है दोस्तों यह 6 nut आपको देखने को मिल रहे होगे और यहाँ पर एक गते की वार्सल टाइप की लगी होती है जिसको वहाँ पर लगा रहना होता है यहाँ पर air blade लगती है ठीक है और अब starting करते है इसकी जो installation की process है यानि कैसे आपको इसको लगाना है सबसे पहले इस fan road को आप निकाल लीजिए fan road को निकालने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर यह जो cap होते है इस cap में भी आपको थोड़ा समझना होता है यहाँ पर यह जो नाम वाली cap है जहाँ पर नाम लिखा होता है इसको आपको उपर की side रखना है हमेशा ठीक है और उपर की side रखने के बाद आपको जो एक और cap है उसको नीचे की side में लगा देना है यहाँ से यह जो होला है इसमें से और यहाँ से नीचे की तरफ लेगे जाएंगे क्योंकि इसका दोस्तों connection करना होता है हमारे पंक्के में तो यहाँ से ऐसे निकाल लेंगे बिल्कुल आसानी से और निकालने के बाद यहाँ से यह जो cut दिया है इसके लिए secondary support cable होती है और इसको कैसे लगाना सबसे बहुत ही जादा जरूरी बात इसमें इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे खुल लेंगे ऐसे खुलने के बाद यहां पर एक screw दिया होता है इस screw को हम lose करके बिल्कुल अलग कर लेंगे जो दो पत्ति आपस में connect किये इसको हम lose कर लेंगे ऐसे तो lose करने के बाद देखिए ऐसे अलग हो जाती है और फिर इस wire को इस पत्ति के अंदर से बाहर निकाल लेंगे तो process आपको दोस्तों यह सिखनी है ठीक है इसको निकालने है बाहर और इसके बाद में यह जो आगे वाला हिस्सा है इसका wire का इसको हमें इस fan होता है जो लगाने के लिए फुक होता है वहांपर हमें लगना है इसके बाद cycle kit का net खोलेंगे cycle kit को हमें खोल लिया है और यहांपर देखे यह now Бог मिलता है और इसमें मिलता और फिट करने के बाद यह नट इसके अंदर हम लगाएंगे देखिए ऐसे और नट लगाने के बाद यह जो नट है दोस्तो यह बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट रोल अदा करता है आपके सिलिंग फैन में तो इस नट को आपको लगाना है कहां यह आपको बाद में है तो इसको हम वायर को सेफटी रोप की वायर को ऊपर के तरफ किस लेंगा और ऐसे देखिए ठीच के देखते हैं तो पंका हमारा एकदम हो जाता है मतलब पंका गिरता नहीं और उसके बाद देखिए आपको यह नट बोल्ट लगाने है नट बोल्ट में भी दोस्तों मेशा लगानी है वार्सल लगाने के बाद आपको यह बिल्कुल अच्छे से टाइट करना यह चीज़ आप एंस्योर कर लें 100% है टाइट करना है जो भी टूल आपके पास होता है उससे आपको बिल्कुल दोनों तरफ से पकड़के आपको ऐसे टाइट कर देने हैं बिल्क पंखा बिल्कुल भी यह जो पंखा है इसके बीच में कोई भी किसी प्रकार की लूजिंग प्ले नहीं है तो यहां पर इसको थोड़ा सा उंचे की दरफ कर देंगे लोग पर नैसे से हमें लग जाती है तो ठीक है इसके बाद देखिए जो वायर है यह जो कनेक्शन हमें इस पंखे को यह दोनों वयर हमें यहां connecter के अंदर connect कर देंगें इसके दवारा पंखे को neutral और face display मिलेगी या नहीं की proper बिचली इससे मिलेगी तो दोनों तारी यहांपर लगाएंगे हम कनेक्टर के दोनों end पर हम लगा देंगे और अच्छे से tight कर देंगे बिल्कुल अच्छे टाइट आपको कर लेना ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान देनी है तो अब देखिए दोस्तो जो wiring है वो हमने कर दिया है टाइट भी हो गए wiring खिंच के हमने देख लिया है अब आपको ये wiring ऐसे होनी चाहिए देखिए पंखे के टच नहीं होनी चाहिए एक्स्ट्रावायर को आप उपर की तरफ खिज़ दीजिए और इसके बाद देखे ये जो वायरिंग है ये बिलकुल ऐसे होनी चाहिए आपको हमने बता दिया है नीचे टच नहीं हो रही है और इसके बाद ये कैप हम कर देंगे नीचे की और नीचे की तरफ कैप करने के बाद देखे यहाँ पर अब सुरू होता है जो safety rope लगाने की process होती है वो ठीक है तो उसके लिए क्या करेंगे जो cycle kit होता है उसको हमें पहले हमारे fan box के अंदर fit करना होता है उसके लिए cycle kit में जो nut गया होता है नीचे की तरफ का जो nut होता है व लगा दिते है लगाने के बाद जो process होते है पंखा लगाने के की तो cycle kit लगाने की होता है वो देखे यहाँ पर बहुत ही जरूरी आपको सिखना और अब देखे यहां पर लगा देते है यह nut यह यह पर हमें नट लगा दिया है इसके बाद में डोनों वरसल लगाएंगे औ और इसके बाद में लगाएंगे हम यह बॉल्ट और इसको भी प्रोपर अच्छे तरीके से हमें टाइट करना यह चीज़ एंसूर कर लेनी हमें जो भी टूल आपके पास हो उससे आप इसको टाइट कर दीजिए उसके बाद जो सेफ्टी लोग पिन होती है उसको लगाना है इसको Fit करने के लिए देखें यहाँ पर यह पत्ती है इसके अंदर से हमने एक वायर निकाल लिए और जो हमारा Fan Box होता है उसके अंदर से आपको इस वायर को एसे मोड कर लेके आना है ठीक हैं और यहाँ रखने के बाद जो nut bolt चोटे nut bolt इसके सामने साथ आये थे इसको हम यहाँ पर ऐसे लगा देंगे nut bolt दोनों अच्छे तरीके से यहाँ पर लगाने के बाद आपको tight कर देना है और tight करने के बाद में यह जो process है दोस्तों यह ऐसे पूरी हो जाती है देखिए यहाँ पर जो अच्छे तरीके से एक ceiling fan लगाने की process होती है वो शुरू हो जाती है प्रोसेस ऐसे होती है ठीक है तो इस प्रकार से आप पंखा लगा सकते हैं और आपका पंखा कभी नहीं गिरेगा आपका nut bolt कट भी जाता है तो भी आपका पंखा कभी नहीं गिरेगा देखिए आप कैसे हमने इसको fit किया है इसके बाद आप जो air blade होता है वो लगा दीजी और पंखे को आप आसानी से चला सकते हैं कभी आपका पंखा नहीं गिरेगा वीडियो पसंद आई तो वीडियो का like और share जरू केजिए आप चैनल पर नहीं तो subscribe जरू कर दो